हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों। दोस्तों राजस्थान वन रक्षक और वनपाल का हम लोग पिछले चार दिनों से एक टॉपिक पढ़ रहे हैं गणित का, जिसका नाम है परसेंटेज। ठीक है, तो परसेंटेज के ऑलमोस्ट मैंने आपको पार्ट जो है वो कवर करा दिए हैं दोस्तों, जो कि ओल्ड सिलेबस के अपडेट के हिसाब से थे, ठीक है ना। और ये इंपॉर्टेंट भी है, ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। आज दोस्तों मैंने सोचा कि क्यों ना आपकी एक wind up fast marathon class ली जाए। मैराथन क्लास का मतलब है दोस्तों कि जितना आपका पीछे हो चुका है वो एक बार आप बैकअप वापस आपको रिवाइज करा दिया जाए, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्हें अभी भी थोड़ा थोड़ा डाउट है कि सर ये कैसे करें, थोड़ा सा तो माइंड के अंदर डाउट आ ही रहा है। ठीक है, तो वो डाउट दोस्तों उसी को क्लियर करने के लिए हम लोग आज की क्लास करेंगे, बिल्कुल आराम से क्लास करेंगे दोस्तों। आज की क्लास के बाद में आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए दोस्तों एक बार वापस अपना माइंड रिफ्रेश कीजिए और वापस से स्टार्ट करते हैं स्टडीज़ को। आज हम पढ़ रहे हैं परसेंटेज, पूरा टॉपिक केवल एक ही वीडियो में। चलिए दोस्तों बने रहिए लास्ट तक और पूरी वीडियो को जरूर देखना। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, 600 का 70% पूछा है दोस्तों। 600 का 70% प्रतिशत या तो ऐसे पूछ सकता है दोस्तों ऐसे, या फिर वो ऐसे लिख के ही पूछ सकता है प्रतिशत, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब जी सर जी हमें ये याद नहीं हो रहा कि ट्रिक कैसे है, ठीक है। तो ट्रिक दोस्तों याद रखो, सबसे पहले जो दिया है वो वैसा का वैसा लिख दो। क्या क्या दिया है, 600 दिया है, है ना, 600। अब का की जगह लगा दो गुना, 70 का 70, परसेंटेज की जगह लगा दो बटा में 100, ठीक है ना दोस्तों। याद रखो जिसको याद नहीं रहता, परसेंटेज ऐसा होता है ना, तो बट्टा में जाएगा तो ये डंडा इधर आ जाएगा और ये जीरो इधर चली जाएगी, तो ऐसे हो जाएगा 100, ठीक है ना दोस्तों। याद नहीं रहता इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, जिसको याद रहता है वो वेल एंड गुड है, अच्छी बात है, उसका सोने पे सुहागा है, ठीक है। अब दोस्तों बात आती है जीरो काटने की, तो कईयों को जीरो नहीं काटनी आती, भाइयों बहनों को कोई दिक्कत नहीं है, मैं सिखाऊंगा। देखो यहां पे दो जीरो हैं दोस्तों, वैसे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बाद में टॉपिक भी बताऊंगा जीरो कैसे काटें। यहां पे दो जीरो है, यहां भी दो जीरो है, तो ये इससे कट जाएंगी दोस्तों, ठीक है ना। जितनी जीरो होती है उतनी कट जाती है। अब देखो इसका कितना है, 600 का 70% कितना आएगा। अब आप इसको गुणा कर लो दोस्तों, तो बचा क्या, 6 गुणा में 70। अब 6 गुणा में 70 बचा तो क्या हुआ, सात छिक बयालीस और एक जीरो हमारे पास थी, तो 600 का 70% आया दोस्तों 420। कितना आया, 420 आया। अब आपको ये नहीं समझ में आ रहा 420 कैसे निकाल दिया सर जी आपने, भाई मैंने गुणा किया है 70 को 6 से, करके देख लो आप, 70 गुणा में 6, ठीक है।
किसी भी संख्या को दोस्तों जब आप जीरो से गुणा करते हो वो जीरो हो जाती है, तो छह जीरो जीरो। अब छह को फिर सात से करोगे, गुणे का रूल यही होता है ना, पहले इससे और फिर इससे, तो छह सत्ते बयालीस, तो कितना हो गया चार सौ बीस। तो छह सौ का सत्तर प्रतिशत निकालना था तो कितना आ जाएगा दोस्तों चार सौ बीस। अब वहां पे एग्जाम के अंदर आपके चार सौ बीस जो ऑप्शन दे रखा होगा आप उसको टिक करके आ जाना बेझिझक, ठीक है, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। देखो मैथ एक ऐसी चीज़ है, अगर यदि आपके सूत्र, आपका तरीका सब कुछ उचित है, सब कुछ बढ़िया है ना दोस्तों, तो आपका कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब आग-, आगे देखते हैं क्या है। सात सौ नब्बे का चालीस प्रतिशत। अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक एक जीरो है ना, ऐसे होता सात सौ का चालीस तो आप निकाल सकते थे, अब सात सौ नब्बे का है, कैसे निकालोगे? कुछ नहीं है दोस्तों, वही ट्रिक याद रखो, सात सौ नब्बे का की जगह लगा दो गुना चालीस बटा प्रतिशत की जगह आ जाएगा सौ, है ना दोस्तों, प्रतिशत की जगह क्या आ जाएगा सौ आ जाएगा, ठीक है। ये प्रतिशत आपको ऐसा लिख के दे दे तो भी कोई बात नहीं है और ऐसा लिख के दे दे तो भी कोई बात नहीं है, ठीक है ना। अब देखो दोस्तों ऊपर तो जी सर आपने कहा था दो जीरो, तो यहाँ पे काट दो, यहाँ तो एक ही जीरो है, कोई नहीं, एक जीरो ये रही, एक जीरो ये रही, अब एक जीरो से ये काट दो और एक जीरो से ये काट दो, ठीक है ना। तो बचा कितना दोस्तों, उनहत्तर नहीं सॉरी उन्यासी, हाँ ये हाँ सात सौ नब्बे चालीस प्रतिशत है, तो ये क्या हो जाएगा उन्यासी बचेगा यहाँ पे, उन्यासी गुणा चार। अब क्या करना है दोस्तों, सिंपल सा आपको गुणा करना है, उन्यासी को आपको चार से गुणा करना है। कैसे करोगे, नौ चौक छत्तीस का छिक्का सिलाई तीन, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस, तो तीन सौ सोलह। तो इसका आंसर कितना आएगा दोस्तों, सात सौ नब्बे का चालीस प्रतिशत कितना होगा दोस्तों, तीन सौ सोलह होगा, ठीक है दोस्तों। परसेंटेज निकालना आ गया आपको, तीन सौ सोलह होगा। गुणा करना नहीं आया कोई बात नहीं है, मैं सिखा देता हूं। ऐसे था उन्यासी गुणा में चार, तो कैसे करेंगे दोस्तों, नौ चौका छत्तीस का छिक्का सिलाई तीन, सात चौका अट्ठाईस और तीन इकतीस, ठीक है ना, ऐसे करेंगे। अब दोस्तों कई लोगों को कंफ्यूजन है कि सर एक होता है ऐसा छिक्का और नौ का, एक होता है सात नौ, एक होता है आठ नौ, इनको क्या क्या बोलते हैं दोस्तों। देखो ये जो है ना इसे बोलते हैं उनियात्तर, क्या बोलते हैं उनियात्तर, ठीक है, उनहत्तर जिसे बोलते हैं। ये होता है दोस्तों उन्यासी, क्या होता है उन्यासी। और ये जो है ना दोस्तों ये होता है नवासी, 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 याद रखिए नब्बे के पास इसलिए इसको बोलते हैं नवासी, ठीक है ना। अब कईयों के डाउट थे, कई लोगों ने मुझे मेल भी किया था कि सर हमें ये कंफ्यूजन रहती है कि ये जो सिक्सटी नाइन है यानी कि उनहत्तर इसको बोलेंगे या फिर इसको उन्यासी बोलेंगे या फिर नवासी बोलेंगे, सर जी ये तो एक जैसे होते हैं। दोस्तों याद रखो छः और नौ है उसको बोलेंगे उनहत्तर, क्या बोलेंगे उनहत्तर, ठीक है। सात और नौ है उसको बोलेंगे उन्यासी, आठ और नौ है उसको बोलेंगे नवासी, ठीक है दोस्तों। नवासी इसलिए नब्बे के पास है, सत्तर के पास उसको उनहत्तर, ठीक है। देखो सत्तर याद कैसे रखोगे, सत्तर तर के पास <coughs> सॉरी <coughs> तर के पास क्या है, ये है, तो सत्तर के पास है ना, तो ये हो जाएगा उनहत्तर, ठीक है। अब अस्सी के पास है तो ये क्या हो जाएगा उन्यासी। देखो लास्ट में ध्वनि आ रही है ना, उन्यासी, क्या आ रही है, उन्यासी, ठीक है ना दोस्तों। ऐसे याद रखो दोस्तों, मेरी है ना, मैं दम लगाता हूं पूरा कि आप लोगों को समझ में आ जाए, बिल्कुल आसान से आसान ट्रिक बता रहा हूं आपको, ठीक है ना दोस्तों। बस आप थोड़ा सा सपोर्ट करते रहिए, आप बस कॉपी पेन लेके ना पढ़ते रहिए दोस्तों, ठीक है ना। मेरा दम लगाने का मेन मकसद यही है कि आपके दिमाग में जो मैथ का डर है ना दोस्तों, वो बिल्कुल दूर हो जाए, ठीक है ना। उन्यासी और ये है नवासी, ठीक है ना। नब्बे के पास है तो नवासी, नवासी, देखो नवासी, अस्सी के अंदर नव यानी कि नौ जोड़ दिए तो नवासी, ठीक है ना। अब तो कंफ्यूजन नहीं रहेगी, याद रखो। छह नौ है तो उनहत्तर, सात नौ है तो उन्यासी, आठ नौ है तो नवासी, ठीक है। सत्तर के पास है तो तर की ध्वनि आ रही है, अस्सी के पास है तो अस्सी की ध्वनि आ रही है, और नब्बे के पास है तो नव की ध्वनि आ रही है, ठीक है ना। याद रखो, हो जाएगा क्वेश्चन। अगला है सर जी, ऐसा हो तो क्या करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। उन्नीस सौ है तो उन्नीस सौ ऐसा कैसा लिखो, कहाँ की जगह क्या आ जाएगा, गुणा आ जाएगा, पचास बट्टा में प्रतिशत की जगह क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्तों, प्रतिशत की जगह सौ आ जाएगा। अब जी काटेंगे कैसे, ऐसे काट दो, दो जीरो ये रही तो दो जीरो ये काट दो, ठीक है ना। तो अब बचा क्या, उन्नीस गुणा में पचास। अब उन्नीस को पचास से गुणा करोगे ना दोस्तों तो आएगा नौ सौ पचास। क्या आएगा, नौ सौ पचास। कैसे निकाला मैंने, उन्नीस पाँच पिचानवे होता है। क्या होता है दोस्तों, उन्नीस पाँच पिचानवे होता है, और एक जीरो यहाँ पे थी तो वो जीरो की जीरो आ गई। तो उन्नीस सौ का पचास प्रतिशत कितना आता है दोस्तों, नौ सौ पचास। अब आप देख भी सकते हो नौ सौ पचास प्लस नौ सौ पचास, ये सौ प्रतिशत पूरा हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ हो गया ना। उन्नीस सौ का आधा मतलब पचास प्रतिशत का मतलब क्या है कि आधा। अब उन्नीस सौ का आधा होता है जी साढ़े नौ सौ, नौ सौ नौ सौ तो अठारह सौ होते हैं, और पचास पचास और जुड़ जाएंगे तो वो उन्नीस सौ हो जाएंगे। आ रही है ना बात समझ में दोस्तों? समझ में नहीं आ रही तो कमेंट कर सकते हो, बेझिझक बोल दो कि सर हमें नहीं आता, मल्टीप्लिकेशन नहीं आता, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको सिखा रहा हूँ ना, सिखाता रहूँगा, ठीक है ना। मेरी जिम्मेवारी आपको सिखाना और आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों मेरी मेहनत को सार्थक करना। आप अपने पैरों पे खड़े हो जाएं और यही मेरी दुआ है दोस्तों, सफल हो जाएं आप लोग। और उसके लिए क्या आप मेहनत करते रहो दोस्तों, मैं भी आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, आप भी करते रहो, ठीक है। अगला प्रश्न, सत्ताईस हजार का अस्सी प्रतिशत। अब देखो दोस्तों ये हजार में बड़ी संख्या आ गई है ना, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। देखो मैं ये समझाने का मेरा मकसद क्या है, मेरा मकसद ये है अब लोग घबराए ना, अब कहें सर जी आपने तो हमें बताया था कि पाँच सौ का चालीस प्रतिशत ये होता है जी, अब तो जी यहाँ पे तो सत्ताईस हजार आ गया, हम तो क्वेश्चन छोड़ रहे हैं। नहीं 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 नहीं, मेरा समझाने का मकसद यही है, चाहे हजारों में आ जाए, आगे अपने लाखों में भी डिस्कस करेंगे, चाहे हजारों में आ जाए चाहे लाखों में आ जाए, आपको तरीका वही रखना है, ठीक है दोस्तों। कैसे, सत्ताईस हजार है, सेम टू सेम वही तरीका रखो, सत्ताईस हजार का की जगह आ गया गुणा अस्सी बटा प्रतिशत की जगह क्या आ गया, सौ आ गया, क्या आ गया, प्रतिशत की जगह सौ आ गया। अब दो जीरो से दो जीरो कट गई तो क्या बचा, दो सौ सत्तर गुणा अस्सी, ठीक है ना। अब ये बड़ा हो गया मल्टीप्लिकेशन, तो कैसे होगा दो सौ सत्तर गुणा अस्सी कैसे होगा, देखो दो सौ सत्तर गुणा अस्सी करते हैं अपने, दो सौ सत्तर गुणा अस्सी, ठीक है, जीरो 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 गुणा में जीरो, आठ सौ सात छप्पन, हासिल है पाँच, आठ दूनी सोलह और पाँच इक्कीस, तो कितना आंसर आया दोस्तों इक्कीस हजार छह सौ। कितना आया दोस्तों इक्कीस हजार छह सौ। तो सत्ताईस हजार का अस्सी प्रतिशत यानी कि सत्ताईस हजार गुणा अस्सी बटा सौ होता है इक्कीस हजार छह सौ, ठीक है ना। अब आपको किसी ने कहा भाई मैंने तेरे से सत्ताईस हजार रुपये लिए थे, अब मैं तेरे को उसका अस्सी प्रतिशत ही लौटाऊंगा मूलधन, तो अस्सी प्रतिशत कितना हुआ दोस्तों इक्कीस हजार छह सौ। इसका मतलब क्या है कि वो व्यक्ति आपके इक्कीस हजार छह सौ रुपये लौटाने की बात कर रहा है, ठीक है ना दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अब देखो ये ये लाखों में आ गया, मैंने कहा था ना आगे मैं आपके साथ लाखों में भी डिस्कस करूंगा, तो ये लाखों में आ गया दो लाख अस्सी हजार, ठीक है। जिनको गिनना नहीं आता वैसे गिना करो दोस्तों, देखो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो ये हो गया दो लाख अस्सी हजार। क्या हो गया दोस्तों दो लाख अस्सी हजार। अब ये कह रहा है दो लाख अस्सी हजार का साठ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, वही तरीका है दोस्तों, चाहे कितनी, मैं कहता हूं करोड़ों में क्या अरबों खरबों में संख्या आ जाए ना तो ही वैसे निकालना है, ठीक है। जैसे मैं आपको बता रहा हूं ये वाला तरीका, साठ बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो काट दो, बचा क्या अट्ठाईस सौ गुणा साठ। हाँ थोड़ा मल्टीप्लाई बड़ा हो गया तो क्या हुआ, आपकी प्रैक्टिस भी तो बड़ी हो रही है ना। अब दोस्तों ऐसा मल्टीप्लाई आ गया, अब एक तो आप वैसे सिंपल करो कि अट्ठाईस सौ, ठीक है, गुणा में साठ करो फिर उसको निकालो ऐसे करके, ये मुश्किल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप सिंपल ट्रिक याद रखो, क्योंकि आपको सरकारी नौकरियों के पेपर में ना दोस्तों टाइम बचाना होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पे आराम से करते रहना है, टाइम बचाना होता है। अगर आपने मान लो तीसरे नंबर क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लगा दिया ना, तो चौथा नंबर का जो क्वेश्चन है ना वो आपका माइनस में जा रहा है, यानी कि उसके लिए टाइम नहीं बचा। तो क्या करना है दोस्तों, देखो तीन जीरो है ना, तीन जीरो ऐसी की ऐसी लिख दो बस। अब आप इनको जो बिना जीरो वाले इनको गुणा कर लो, अट्ठाईस को छः से गुणा कर लो, आठ छः अड़तालीस, चार छः दूनी बारह और चार सोलह, एक सौ अड़सठ, ये लो जी, ये आ गया आंसर। कितना आया एक लाख अड़सठ हजार आया। तो दो लाख अस्सी हजार का साठ प्रतिशत कितना होता है दोस्तों, एक लाख अड़सठ हजार होता है। कितना होता है एक लाख अड़सठ हजार होता है। अब तो आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब मैंने सौ वाले भी सिखा दिए, हजार वाले भी सिखा दिए और लाखों वाले भी प्रतिशत निकालने सिखा दिए, ठीक है दोस्तों। पिचहत्तर सौ का बारह प्रतिशत। अब देखो यहाँ पे ये ऐसा आ जाए बारह तेरह, पहले तो अपने करते थे ना दस प्रतिशत बीस प्रतिशत, अब इसने बारह पूछ लिया तो कैसे निकालोगे, वही सिंपल सा तरीका, पिचहत्तर सौ गुणा में बारह बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गई तो पिचहत्तर गुणा बारह। अब पिचहत्तर गुणा बारह जब आप करोगे ना दोस्तों तो इसका आंसर आता है नौ सौ, ठीक है। अब मेरा तो मैथ स्ट्रॉन्ग है इसलिए मैंने आपको फटाफट बता दिया, लेकिन आप करके भी देख सकते हो, ठीक है। कैसे, पिचहत्तर गुणा में बारह, तो कैसे करोगे, पाँच दूनी दस, एक बचा दो, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, गुणा में पाँच एकम पाँच, सात एकम सात, तो कितना आया जीरो, पाँच और पाँच दस की जीरो, हासिल आई एक, सात और एक आठ नौ और एक सात और एक आठ और एक नौ, ठीक है। तो आंसर आया नौ सौ, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे भी आप वेरीफाई करके देख सकते हो। तो पिचहत्तर सौ का बारह प्रतिशत क्या आया दोस्तों, नौ सौ आया, ठीक है, नौ सौ आएगा। अब ये लाखों वाला आ गया। देखो पहले मैंने आपको सौ वाले सिंपल बताए थे कि पाँच सौ का बीस प्रतिशत आ गया है ना, फिर मैंने इस सौ वाले में यहाँ पे जगह चेंज कर दी, बीस की जगह बारह कर दिया। इसी तरह से अब लाखों वाले में मैंने यहाँ पे जगह चेंज कर दी ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है दोस्तों। उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम कौन सी दिशा से प्रश्न आए आप उसको हल कर पाओ, ऐसा मैं आपको सम्राट बना दूंगा। अब देखो एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार गुणा में बत्तीस बटा में सौ आएगा, दो जीरो है तो दो जीरो कट गई दोस्तों। ये जीरो काटने वाला फंडा मैं आपको अभी अच्छे से समझा दूंगा। दो जीरो कट गया, अब क्या बचा बारह सौ गुणा बत्तीस, तो क्या बचा बारह सौ गुणा में बत्तीस है ना, तो बारह सौ गुणा बत्तीस करो, जीरो जीरो दो दूनी चार, दो एकम दो गुणा में जीरो जीरो तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तो इधर क्या बचेगा दोस्तों, इसको ऐड कर दो, जीरो जीरो चार छः दो आठ और तीन, तो ये बचेगा तीन लाख चौरासी हजार। कितना दोस्तों, तीन लाख चौरासी हजार, ठीक है। तो एक नहीं अड़तीस हजार चार सौ बनेगा, सॉरी तीन लाख चौरासी हजार नहीं अड़तीस, सॉरी सॉरी वो मेरा ध्यान कहीं ऐसे और चला गया। जीरो दो दूनी चार, दो एकम दो गुणा में जीरो जीरो तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, अड़तीस हजार चार सौ बनेगा। तभी मैं सोचूं तीन लाख चौरासी हजार कैसे बन रहा है, अड़तीस हजार चार सौ बनेगा, ठीक है ना। तो एक लाख बीस हजार का बत्तीस प्रतिशत क्या बनेगा दोस्तों, अड़तीस हजार चार सौ रुपये बनेगा, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं, अब तो कोई डाउट नहीं है ना। अब देखो ऐसी परिभाषा वाले प्रश्न आ जाए तो क्या करना है, परिभाषा वाले आगे तो देखो ये कहता है राम और श्याम दो व्यक्ति हैं, ठीक है। अब ये कहता है राम की आय, आय का मतलब समझते हो ना, कमाई, इनकम। राम की आय श्याम से तीस प्रतिशत अधिक है, यदि श्याम की आय पच्चीस सौ है तो राम की आय कितनी है। देखो सिंपल सी बात है, ये कहता है राम है ना वो तीस प्रतिशत ज्यादा पैसे कमाता है श्याम से, दोनों एक ही काम करते हैं, एक ही जगह जाते हैं, पर राम की तनख्वाह तीस प्रतिशत ज्यादा है श्याम की तनख्वाह से, ठीक है। अब श्याम की इन्होंने कह दिया जी श्याम की तो पच्चीस सौ है, अब राम की पता करो, तो श्याम की दे रखी है ना आपको पच्चीस सौ, पच्चीस सौ दे रखी है, वो पच्चीस सौ आप यहाँ रखो, गुणा में कितनी प्रतिशत है तीस, तो तीस बटा सौ, पच्चीस सौ का तीस प्रतिशत निकाल लो, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, तो पच्चीस गुणा तीस हो गया। पच्चीस गुणा तीस कितना होता है दोस्तों, पच्चीस तिया पिचहत्तर और एक जीरो वो है साढ़े सात सौ, ठीक है, साढ़े सात सौ। नहीं समझ में आया? देखो पच्चीस को आप तीस से मल्टीप्लाई कर लो, जीरो जीरो गुणा में पांच तिया पंद्रह, एक तीन दूनी छह और एक सात, तो साढ़े सात सौ हो गया ना। अब देखो दोस्तों साढ़े सात सौ, पच्चीस सौ का तीस प्रतिशत हो गया साढ़े सात सौ, तो राम की आय पूछी है ना, तो राम की आय क्या हो जाएगी, राम की देखो पच्चीस सौ तो श्याम वाले तो उसको मिलते ही मिलते हैं, प्लस उससे तीस प्रतिशत ज्यादा है, तो तीस प्रतिशत कितनी होगी दोस्तों, तीस प्रतिशत होगी साढ़े सात सौ रुपये, है ना। तो टोटल इसकी इनकम राम की कितनी होगी, राम की इनकम होगी दोस्तों बत्तीस सौ पचास रुपये। कितनी होगी, बत्तीस सौ पचास रुपये, ठीक है ना। देखो इसने क्या है, श्याम की आय पच्चीस सौ है, ठीक है, राम उससे तीस प्रतिशत अधिक कमाता है। तो आप सबसे पहले तो श्याम का तीस प्रतिशत पता करो कि भाई कितना बनता है, और वो टोटल श्याम की तनख्वाह में जोड़ दो, उतनी राम की तनख्वाह हो जाएगी, ठीक है ना। ये समझ में नहीं है बत्तीस सौ पचास कैसे हुआ। अरे देखो पच्चीस सौ प्लस सात सौ पचास, अब इनको जोड़ो, जीरो जीरो प्लस पाँच पाँच, ठीक है, जीरो प्लस पाँच जीरो मत कर देना दोस्तों, जीरो प्लस पाँच पाँच होता है, जीरो में कोई संख्या जोड़ोगे तो वो संख्या वो की वो रहती है, ठीक है ना। और पाँच और सात क्या होते हैं, बारह, तो पाँच और सात बारह का दुआ सिलाई एक, दो और एक तीन, तो बत्तीस सौ पचास रुपये। तो राम जो है टोटल, राम भाई साहब जो है ना वो बत्तीस सौ पचास रुपये कमाते हैं, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, दोस्तों क्लास थोड़ी सी लंबी जरूर हो जाएगी, लेकिन आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिए। राम ने परीक्षा में नब्बे में से सत्तर अंक प्राप्त किए, राम के प्रतिशत ज्ञात करो। बिल्कुल सिंपल सा है, देखो जितना टोटल है ना वो नब्बे नीचे रख दो। टोटल पेपर कितने नंबर का था, नब्बे का था, अंक प्राप्त कितने किए, सत्तर। अरे आपने स्कूलों में कॉपियां चेक होते हुए देखी है ना, टीचर कैसे नंबर देते हैं कि भाई अनिल के नब्बे में से सत्तर नंबर आ गए तो नब्बे में से सत्तर ऐसे ही तो देते हैं, तो ऐसे ही तो यहाँ पे रखना है। अब प्रतिशत निकालना है तो इसको गुणा में सौ कर दो, तो एक जीरो से एक जीरो कट गई, तो क्या आया सात सौ बटा नौ। अब आप इसमें भाग दे लो, भाग कैसे दोगे, सात सौ बटा में नौ है तो नौ सात तिरसठ, बचा कितना सात, तो नौ सात तिरसठ, फिर बचा कितना सात। अब यहाँ पे जीरो है क्या, नहीं है, तो पॉइंट लगाएंगे और जीरो यहाँ पे ले आएंगे, पॉइंट से जीरो उधार मिल जाती है दोस्तों, ठीक है। तो नौ सात तिरसठ, तो कितने प्रतिशत अंक प्राप्त किए उसने, तो उसने किए दोस्तों सत्तर पॉइंट सत्तर प्रतिशत। कितने, सत्तर पॉइंट सत्तर प्रतिशत, ठीक है ना। तो ऐसे आप किसी के अंक भी निकाल सकते हो। आपका पड़ोसी आए कि भाई मेरे लड़के के ना सौ में से पैंतीस नंबर आए, अब इसके परसेंट निकाल के देना कितने हैं, तो आप गुना सौ कर दो, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कट गई तो कितने परसेंट आए, पैंतीस परसेंट। बोल दो अंकल जी पैंतीस परसेंट ही आए हैं, मुन्ना जी तो पास पास ही हुए हैं, ठीक है ना। ठीक है दोस्तों, ऐसे आपको करना है। अगला है राधा के गणित में सौ में से चालीस अंक हैं, तो उसने कितने प्रतिशत प्राप्त किए। सौ है उसमें से चालीस है, गुणा कर दो सौ से, दो जीरो दो जीरो कट गई तो कितना आया चालीस, तो कितने प्रतिशत प्राप्त किए दोस्तों उसने, चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए, ठीक है ना। ऐसे आप याद रखो। अब अगला टॉपिक है जीरो काटना कैसे सीखे। अब कई लोगों को डाउट आए थे सर जी हमें जीरो काटना नहीं आता, वीडियो में बता देते हो ना, दो जीरो से दो जीरो कट गई, एक जीरो से एक जीरो कैसे कटती है। देखो दोस्तों, आपने वो कहावत सुनी है, लोहे को लोहा काटता है, जहर को जहर काटता है, उसी तरह से जीरो को जीरो काटती है। कैसे, देखो ये कहता ढाई सौ कहता ले भाई ऐसे लिखा है, ठीक है। ढाई सौ कहता मेरे पास एक जीरो है, ये नीचे वाला कहता मेरे पास भी एक जीरो है। तो अब एक बात देखो, अब आप इसको गुणा करके लिखोगे तो ऐसे तो लिखोगे ढाई सौ बटा दस, और जब दोनों एक जैसी होती है ना तो वो कट जाती है ऐसे, तो इससे ये कट गई। देखो दोस्तों जितनी जीरो ऊपर नीचे है ना उतनी काट दो। ऐसे लिखा है बारह हजार गुणा दस बटा सौ, अब काटनी है जी, देखो एक दो दो जीरो है, चाहे तो आप ऐसे काट दो एक दो, या आप ऐसे काट दो एक दो, ठीक है ना, या तो आप इसकी दोनों काट दो या आप एक इसकी और एक इसकी काट दो, यानी जितनी जीरो नीचे होती है ना उतनी ऊपर से कट जाती है, ठीक है। ऐसे है मान लो बारह सौ गुणा में पाँच बटा सौ, तो सर जी कैसे काटोगे? ऐसे काटेंगे दोस्तों, जब जीरो में कोई चीज़ है ना वो कट जाती है। कैसे? गुणा में है और वो जीरो में है, तो कैसे दो जीरो नीचे है दो जीरो ऊपर है, ठीक है ना। अब एक बात देखो यार, पाँच बटा पाँच काट के आप एक ही तो लिखते हो, इसी तरह से डबल जीरो बटा जीरो तो वो जीरो ही तो होती है, ठीक है, जीरो बटा जीरो जीरो ही होती है, इसलिए हम जीरो को काट देते हैं, जीरो कोई वैल्यू नहीं रखते, ठीक है, इसलिए काटा जाता है दोस्तों। अब तो कोई दिक्कत नहीं होगी, मुझे लगता है एक दिक्कत तो है ना, चलो कोई नहीं, एक और क्वेश्चन देख लो। देखो साढ़े सात सौ गुणा में एक बटा सौ आ गया, अब कैसे काटेंगे सर जी? कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे एक है ना तो एक से एक ही काटो बस। अब क्या बन जाएगा, पिचहत्तर बटा दस बन जाएगा, ठीक है ना, ऐसे काटते हैं जीरो। समझ में आ गई? अगर फिर भी नहीं आई हो ना तो कमेंट में जरूर लिख देना, मैं आपको फिर से बता दूंगा, ठीक है दोस्तों। ये है दोस्तों आप लोगों के लिए आज का गृह कार्य, होमवर्क। अब मेरी तरफ से ये क्लास कंप्लीट हो चुकी है। आपका गृह कार्य क्या है? पहला प्रश्न पूछता है हनुमान महाराज ने, ठीक है, हनुमान ने परीक्षा में पचपन अंक प्राप्त किए जबकि परीक्षा नब्बे अंकों की थी, तो हनुमान ने कितने प्रतिशत अंक प्राप्त किए? अब वो तो हमारे जाने माने एक्सपर्ट स्टूडेंट ही बताएंगे, ठीक है ना दोस्तों। मुझे आपकी रिप्लाई का वेट रहेगा, आप कितना सोल्व करोगे, ठीक है। फिर ये क्वेश्चन करना है, पचानवे हज़ार का पचासी प्रतिशत निकाल के मुझे बताना, साठ हज़ार का चालीस प्रतिशत निकाल के मुझे बताना, और चार सौ पचास का पैंतीस प्रतिशत निकाल के मुझे बताना, ठीक है। ये क्वेश्चन कराने को मैं भी करा सकता हूँ दोस्तों, लेकिन मेरे कराने से क्या फ़ायदा होगा जब तक आप खुद नहीं करोगे, ठीक है ना। अब देखो, आप छोटे बच्चे को चलना सिखाते हो, अब जब तक वो आपके सहारे पे रहेगा वो चलने चलना सीख नहीं पाएगा, और जिस दिन आपने सहारा छोड़ दिया ना वो थोड़ा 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 यूं टहल के और बाद में एक दिन फास्ट दौड़ने लगेगा। तो वही कंडीशन मैथ की है दोस्तों। मैथ में मैं आपको थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन करा रहा हूँ और कुछ क्वेश्चन आपको करने के लिए दे रहा हूँ, ताकि आप लोग प्रैक्टिस करो ना तो आप धीरे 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 उन क्वेश्चनों को हल कर पाओ और बाद में आप पेपर में यूं फर्राटेदार चीते की तरह उसको दौड़ पाओ, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो कैसी लगी वीडियो दोस्तों, कैसी रही क्लास अपनी? बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया दोस्तों मैंने, बिल्कुल ऐसा मान के बताया है कि आपको कुछ नहीं आता, ठीक है। और आपको कुछ भी नहीं आता ना तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दो, और मैं मेरी तरफ से बिल्कुल ऐसे पढ़ाता हूँ जैसे बिल्कुल रिफ्रेश क्लास को पढ़ा रहा हूँ कि उन्हें कुछ नहीं आता, ठीक है, जैसे छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं बिल्कुल जीरो लेवल से। अब देखो मैं बीच बीच में आपको गुणा करना ही सिखा रहा हूँ, वरना कोई टीचर आपको ऐसे नहीं कहता गुणा ऐसे करो भाई, है ना। जो महंगी महंगी फीस ले रहे हैं ना वो भी नहीं कहेंगे ऐसे, तो जैसे मैंने आपको समझाया है, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो, आपका एक प्यारा सा कमेंट आ जाना चाहिए, मुझे इंतजार रहेगा। और एक प्यारा सा लाइक और सब्सक्राइब ठोक दो, लोगों तक शेयर कर दो वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा फैला दो पूरे राजस्थान के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर। और दोस्तों इसके अलावा आप लोग rajasthan forest guard exam नाम से प्लेलिस्ट भी है इस चैनल के ऊपर, वो भी आप देखो, उसके अंदर आपको साइंस की, हिस्ट्री की, gk की, ठीक है ना, सब वीडियोस आपको मिल जाएंगी, सिलेबस की सब कुछ। और अगर आप मैथ की देखना चाहते हो, कोरे मैथ की, तो कोरे मैथ की वीडियोस हैं, राजस्थान vanrakshak vanpal maths नाम से प्लेलिस्ट है, उसके ऊपर आपको मिल जाएंगी। और किसी भाई बहन को मोटिवेशन चाहिए तो भाई मोटिवेशनल वीडियोस भी हैं, उसके लिए भी एक प्लेलिस्ट है अलग से, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों अगर आप बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। और मुझे आप कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कांटेक्ट भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। किसी प्रकार की हेल्पलाइन जो सेवा मेरे लायक हो वो मैं जरूर करूंगा दोस्तों, आप कभी भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कैसी लगी वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जुड़े रहिए चैनल के साथ, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें जिसने नहीं दबाया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।